हेलो दोस्तों, I hope आपने मेरा इससे पहले वाला वीडियो देख लिया होगा। उस वीडियो में मैंने आपको QT के पेपर के लिए एक STRATEGY बना के दी थी। उस STRATEGY में हमने बताया था कि आपको 3 टॉपिक सबसे पहले करना है, टाइम सीरीज, कोरिलेशन, रिग्रेशन। उसके बाद क्या करना है तो फंक्शन करना है, फिर मैट्राइसेस करना है और उसके बाद सेट थ्योरी के क्वेश्चंस करना है। और उसके बाद फिर बैकअप प्लान में हमने आपको 3 बातें बताई थी कि एक मेरा पूरा वीडियो है जो इसी वीडियो के नीचे दिया हुआ होगा, इलास्टिसिटी ऑफ डिमांड, उसको देख लीजिए, वो 8 नंबर का क्वेश्चन आता ही आता है। और एक वीडियो 20 मिनट का, उससे आपका काम हो जाएगा, ठीक है। दूसरी बात करी थी हमने एक प्रोड्यूसर सरप्लस और कंज्यूमर सरप्लस, वो भी बड़ा आसान है। आप मेरा 40-45 मिनट का एक वीडियो वो भी इसी के नीचे दिया हुआ है, वो आप देखिए, आपका टेंशन फ्री हो जाएंगे। अब हम बात करते हैं कि जो STRATEGY मैंने इससे पहले वाले वीडियो में बनाई थी, क्या पुराने 3 साल के पेपर्स के ऊपर हम उसका एनालिसिस करके देखें तो क्या वो अप्लाई होती है। तो चलिए देखते हैं अपन। सबसे पहला तो हमने आपको बता ही दिया था कि 2 क्वेश्चन आपको कंपलसरी। अब देखो कंपलसरी का मतलब लोगों के दिमाग में क्या होता है कि साहब करना ही पड़ेगा। अरे नहीं करना मतलब नहीं आता है। तो कंपलसरी का मतलब ये मत समझिए कि करना ही करना पड़ेगा। पेपर दें आप न दें वो भी कंपलसरी थोड़ी है। कंपलसरी का मतलब है कि सारे क्वेश्चन आप एक तरफ से नहीं कर सकते, ये कंपलसरी है। तो इसका सीधा सा मतलब है कि टोटल 40 नंबर लाना है दोस्तों। तो टोटल अगर मुझे 40 मार्क्स लाना है, इंटरनल मिला के हमें क्या लाना है, 40 मार्क्स लाना है। तो मान लेते हैं कि आपको इंटरनल में 16 मार्क्स आ गए, तो अब आपको एग्जाम में कितने मार्क्स लाना है, तो केवल और केवल 24 मार्क्स लाना है मिनिमम। तो ये मिनिमम क्राइटेरिया है कि 40 नंबर आ गए। और मैं तो कह रहा हूं कि देखिए 4 क्वेश्चन ए पार्ट में से आएंगे, 4 क्वेश्चन बी पार्ट में से आएंगे, और अगर मुझे केवल पूरे पेपर में से मैं 2 क्वेश्चन सही कर लूं, मिनिमम रिक्वायरमेंट बता रहा हूं, तो 16 और 16 32। और वो 2 क्वेश्चन ऐसे होना चाहिए कि दिल पे हाथ रखा और बोला सही है सर, अब आप चेक करो कोई और चेक करे कोई फर्क नहीं पड़ता, ये सही है। तो जब हमें ही पता होता है कि हमने क्वेश्चन हमें आता है, हमने इसका आंसर निकाला हुआ है पहले भी और अभी भी, और ये सही है, आप टेंशन फ्री हो गए। तो मिनिमम रिक्वायरमेंट की बात करें दोस्तों तो केवल पूरे पेपर में से 2 क्वेश्चन, फिर बात ध्यान रखिए, सही करना है। कहने को तो बड़ा आसान है कि सर आपने 5 टॉपिक गिना दिए, मैंने वो 5 कर लूंगा और हो गया काम। नहीं होता है यार, सब फालतू बातें हैं। मैंने आप बहुत सारे स्टूडेंट को पिछले 20 साल पढ़ा पढ़ा के देखा, छोटी छोटी गड़बड़ें होती हैं और आंसर नहीं आता है, इसलिए QT का पेपर टेंशन में ला देता है।
फिर आप टेंशन कम करने के लिए तो मैं यहां आया हूं, टेंशन फ्री हो जाइए, केवल और केवल STRATEGY की बात करिए, ठीक है। तो अब मैंने जो बात करी थी STRATEGY की, तो हमने आपको STRATEGY में क्या बताया था कि ये आपका पार्ट 1 का सिलेबस है। इसमें हम सबसे पहला काम जो करने वाले हैं वो क्या करने वाले हैं, सेट्स एंड फंक्शन, ठीक है, और फिर मैट्रिक्स और डिफरेंशिएशन में हमने आपको बताया कि डिफरेंशिएशन में इसका एप्लीकेशन करना है इकोनॉमिक्स और इसमें that is the elasticity of demand, और यहां भी इसका इकोनॉमिक एप्लीकेशंस करना है, producer surplus and consumer surplus. इसका पूरा वीडियो जस्ट इस वीडियो के बाद ही देख लीजिए, 20 मिनट में तैयार हो जाएगा। 8 नंबर ही मिलेंगे, 16 नहीं मिलेंगे। आपने बोला सर मुझे तो 16 चाहिए, भाई पहले 8-8 इकट्ठे करके पास होने का टेंशन कम करिए। यहां से आपका एक 50 मिनट का वीडियो दिया हुआ है, उसको देख लीजिए, ये भी पक्का 8 मार्क्स का आता है और लेवल वही है जो मैंने वीडियो में दिया हुआ है, ठीक है। अब इसके बाद बात करते हैं सेट और फंक्शन की। तो मैंने बताया था सेट और फंक्शन और मैट्रिक्स ये भी बाद में देखना है। फिर पहले क्या देखना है, तो यहां पर probability distribution, correlation regression, time series और स्टैटिकल डिसीजन थ्योरी। तो सबसे पहले क्या करना है, 8वीं यूनिट से चालू करना है। टाइम सीरीज सबसे पहले नंबर पे करनी है, इसकी थ्योरी भी करनी है और 4 वैरायटी के क्वेश्चन है, 2 2 2 2 2 2 आपको हर वैरायटी के कर लेना है। अच्छा, mean, mode, median, correlation, regression ये भी आपके सिलेबस में दिया हुआ है, जिसपे से कोई क्वेश्चन नहीं आता है। यहाँ लिखा हुआ है student should be familiar with the concept but there will be no question asked in examination, ये आपके सिलेबस में लिखा हुआ है, ठीक है। तो मीन, मोड, मीडियन और स्टैंडर्ड डेविएशन नहीं करना है। कैलकुलेटर अलाउ है, लेकिन कैलकुलेटर कौन सा, सिंपल कैलकुलेटर अलाउ है, ठीक है ना, मतलब क्या नहीं है, साइंटिफिक कैलकुलेटर आप एग्जाम में नहीं ले जा सकते, ठीक है। तो कैलकुलेटर मैथ्स के पेपर में नहीं, अकाउंट के हर पेपर में आपको अकाउंट पूरे MBA में कैलकुलेटर अलाउ है, लेकिन सिंपल कमर्शियल कैलकुलेटर, ठीक है, कोई साइंटिफिक कैलकुलेटर अलाउ नहीं है, ठीक है। तो ये बात ध्यान रखिए, mean, mode, median, correlation, regression का सवाल। अब हमने ये भी बात कर ली थी कि पहला टाइम सीरीज, फिर आपने ये भी बोल दिया था कि कोरिलेशन और फिर रिग्रेशन। अब अपन ये बात करते हैं कि सर thank you, आपने बता दिया, मैंने ये 3 टॉपिक है और यूट्यूब पे तो ढेरों फ्री वीडियो बढ़े हुए हैं, मैंने कोरिलेशन भी देख लिया है, यूट्यूब पे ही पढ़ लिया फ्री, रिग्रेशन वो भी पूरा फ्री मैंने कहाँ पढ़ लिया है, और टाइम सीरीज भी मैंने कहाँ पढ़ लिया है, यूट्यूब से पढ़ लिया है। अब मैं निश्चिंत हो गया, बिना पैसे के मेरी क्या हो गई, पढ़ाई हो गई, बिल्कुल ठीक है। अब अपन इसको अप्लाई करते हैं कि जब ये 2022 का लास्ट ईयर का ही पेपर है, कि अब मैं पढ़ाई करके गया था, जो मैं सोचा वो हुआ कि नहीं, अब वो चेक करते हैं दोस्त, है ना। तो देखिए सबसे पहले तो थ्योरी आ गई, तो ये तो हम हर बार ही कहते हैं कि या तो इसका क्वेश्चन आएगा या थ्योरी आएगा, लेकिन मैथ्स में हम थ्योरी लिखना भी नहीं चाहते हैं, तो अभी सोचते हैं कि अगर नहीं हुआ तो हम ये लिख लेंगे एंड में। अब बात करें तो ये तो हमें आता ही नहीं है, तो देखिए ये हमें आता ही नहीं क्योंकि हमने पढ़ाई नहीं करी। फिर demand function of a commodity और यहां पर इलास्टिसिटी ऑफ डिमांड, अरे यार ये 8 नंबर मिल गए। अपन तो ये बात कर रहे हैं कि मैंने सर का बस केवल एक 20 मिनट का वीडियो देखा, उसमें सवाल बनता है कि नहीं बनता है, तो एक 8 नंबर मिले। और थ्योरी अभी हम लिख नहीं रहे, हम कोशिश कर रहे हैं कि 2020 में मैं सर की बात सुन लेता और यूट्यूब से पढ़ लेता तो क्या मेरा काम होता। तो देखते हैं अब अपन। दूसरे नंबर पे इंटीग्रेशन बिल्कुल नहीं बनने वाला था मुझसे, ठीक है, इंटीग्रेशन वैसे भी नहीं बनने वाला है, ठीक है, बहुत मेहनत के बाद भी नहीं बनने वाला। अरे लेकिन demand function and supply function is given and they want to find consumer surplus and producer surplus, ये बन जाएगा दोस्त। वो भी केवल एक फ्री का वीडियो जो इसके नीचे दिया हुआ है वो देखने पे, मतलब फिर 8 नंबर मिल गए। अरे यार मैट्रिक्स सोचा था, ये क्या आया है मैट्रिक्स में, बना ही नहीं। पूछो अपने सीनियरों से, ये कोई भी बोल जरूर देता है अरे मैट्रिक्स पढ़ लेना, आपने बोला हाँ हाँ मैट्रिक्स मैंने बहुत सारे वीडियो देख लिए, देखो, और अब यूट्यूब पे सर्च करो, ये सॉल्यूशन ही नहीं मिलेगा। तो फिर क्या पढ़ाई करी? तो ये क्वेश्चन हमसे बना नहीं, ये ऑन एन एवरेज, और ये क्या इनपुट आउटपुट हम तो पढ़ा ही नहीं, खत्म हो गया। तो मतलब पूरे पेपर में ए पार्ट में मेरे पास 2 ऑप्शन थे, 2 ही क्वेश्चन करने थे, 8-8 नंबर के 2 बन रहे हैं और 2 थ्योरी बन रही है। थ्योरी आपको पता है मैथमेटिक्स में लिखी नहीं जाती है, सब फालतू बात है कि अरे लिख देना थ्योरी में क्या है, क्या लिखोगे थ्योरी में यार, जब तक कि आप दमदार आपने पढ़ाई नहीं करी हो या आपके पास बहुत अच्छा कोई स्टडी मटेरियल नहीं हो या आपने नोट्स नहीं बनाए हो, तो ये सब फालतू बातें हैं दोस्त। मतलब यूट्यूब की मदद से अगर मैं पढ़ाई करने गया और मेरे ही 2 वीडियो देखें तो अभी 16 नंबर तो आ गए हैं। अब बात करते हैं, आपने कहा कोई बात नहीं सर पार्ट 2 है, अब पार्ट 2 में फिर थ्योरी है। हमने कहा यार थ्योरी हम तो करना ही नहीं है हमें, है ना, अपन तो सोच के ही चल रहे हैं कि मैथमेटिक्स के पेपर में थ्योरी न के बराबर करेंगे, अब फंस जाएंगे तभी करेंगे। तो भैया ये थ्योरी तो मैं करना ही नहीं चाहता हूँ। कोई भी बोलेगा अरे ये थ्योरी लिख देना, अरे क्या लिख देना भाई, लास्ट टाइम पे तुम कह रहे हो थ्योरी लिख देना, कहां से लिख देना, कोई समझाने वाला ही नहीं है। अब बात करते हैं कार्ल पियर्सन। अरे सर आपने बोला था कोरिलेशन पढ़ के जाना और मैंने यूट्यूब से तैयार कर लिया, कार्ल पियर्सन का सवाल आ गया, अरे बहुत ही बढ़िया। अब फिर सर्च कर ले मेरे दोस्त, पूरा यूट्यूब सर्च कर ले, यही सवाल नहीं मिलेगा तुझे। यूट्यूब आपको जनरल बताता है दोस्त, करो आप यूट्यूब की मदद से ये सवाल सॉल्व, होना ही नहीं है आप।
तो आपने कोरिलेशन की पढ़ाई भी कर ली, फ्री थे वीडियो, आपने मान लेते हैं 8 से 12 घंटे के वीडियो भी देख लिए, मिला कुछ नहीं दोस्त, केवल नाम के लिए था कोरिलेशन, कोरिलेशन, और आया भी 8 नंबर में, और 8 नंबर में रिग्रेशन आया। ये लेवल था रिग्रेशन का, 2 regression coefficient, 2 equation, estimates, almost सब पूछ लिया उसने। अब बोला इसके अलावा क्या आया है, तो इसके अलावा क्या आया है, सीजनल इंडाइसेस आया है, ठीक है, ये एक क्वेश्चन बनता है, और स्टैटिकल डिसीजन थ्योरी ये क्वेश्चन भी नहीं बनता है। तो अगर हम मोटे मोटे तौर पे देखें तो एक 16 नंबर का ये क्वेश्चन बनता है दोस्त, आधा अधूरा ये बनता है और ये बनते हैं। तो ये आप फिर पूछेंगे किसी सीनियर से तो बोलेगा भाई बोलने को बड़ा आसान होता है कि टाइम सीरीज पढ़ लेना, कोरिलेशन पढ़ लेना, रिग्रेशन पढ़ लेना, होता जाता कुछ नहीं। तो फिर आपने बोला अरे सर कल आपने बात की थी इससे पहले वाले वीडियो में कि भगवान श्री कृष्ण जिन्होंने STRATEGY बनाई और पांडवों को जिता दिया, तो भाई STRATEGY भगवान श्री कृष्ण ये भी बोल के जा सकते थे कि मैं STRATEGY बना देता हूं, तुम उसको फॉलो कर लेना। भगवान श्री कृष्ण साथ साथ क्यों चले? क्योंकि उनको पता था कि पांडवों को जब भी समस्या आएगी STRATEGY बनाने से कुछ नहीं होता है, बार बार चेंज भी करना पड़ता है। और इसीलिए दोस्तों मैंने आप लोगों के लिए क्या किया है, ऐप बनाया हुआ है। तो ये ऐप हमने बनाई क्यों है, तो ये ऐप बनाने का कारण ही क्या है, गूगल प्ले स्टोर पे जाइए, वहां पर जाके रजनीश शर्मा, स्पेलिंग ध्यान रखिएगा, rajnish sharma classes, इसको डाउनलोड कर लो। मैंने बड़े टू the point आपके लिए, आपको जानते हुए पिछले 20 सालों में मेरे पास हर स्टूडेंट क्या बोल के आया, सर मैथ्स नहीं आता है और आखिरी टाइम में आया है। अब कम समय में एग्जाम लेवल की तैयारी कैसे कराएं, वो वीडियो मैंने सारे इस पे डाल दी। वो सिस्टमेटिक है, वन बाय वन है। पहला वीडियो है, उसके बाद उसका पीडीएफ है, फिर वीडियो, फिर पीडीएफ, जब कंप्लीट हो गया तो प्रैक्टिस क्वेश्चंस हैं। देखें वो यूट्यूब पे संभव नहीं है दोस्त, देखें ना, वो यूट्यूब पे संभव ही नहीं है कि one by one one by one कोई भी टीचर पढ़ाए। मैं नहीं, मैं भी अगर पढ़ाऊंगा तो भी यूट्यूब पे संभव नहीं, क्योंकि यूट्यूब पे मुझे लगातार उस लेवल, और उससे फिर क्या होगा, कोई दूसरा कुछ और सब्जेक्ट पढ़ने की कोशिश करेगा, नहीं होगा। ये MBA के लिए डिजाइन किया गया है, टू the point है, आपका लेवल ध्यान में रखा गया है और एक सिस्टमैटिक, ऑर्गेनाइज्ड, कस्टमाइज वीडियोस बनाए गए हैं, ठीक है, जो मेरे अलावा दोस्त कोई आपको बता नहीं सकता है। कारण यह है कि कोरिलेशन मैंने बताए, आप पढ़ के चले जाओ और ये सर्च कर लो ना आप तो कोरिलेशन के सवाल, तो आपको समझ में आएगा कि यूट्यूब से पढ़ाई नहीं हो पाएगी, है ना।
पास होने लायक भी नहीं हो पाएगी। पास होने लायक भी आप, मैंने इस पे फ्री वीडियो भी डाले हुए, आप वो देख लोगे तो जरूर पास हो जाओ। थ्योरी भी समझाई है मैंने, ठीक है। तो ये मेहनत मैंने इसीलिए की है क्योंकि मुझे हो गए हैं 20 साल, और वो भी क्या, केवल MBA के लिए। ये किताब आप कहीं भी जाइए, अमेजॉन पे भी मिल जाएगी, बुक सेलर्स पे भी मिल जाएगी, कॉलेज की लाइब्रेरी में भी मिल जाएगी। और किसी भी टीचर से बोलोगे कि इसके अलावा कोई किताब आती है क्या, तो वो बोलेगा नहीं, रजनीश शर्मा की बुक सबसे बेस्ट है, जस्ट because कि उसने सभी चीजों को कवर किया है और ये बात का ध्यान रखा है कि मुझे पढ़ने वाले का मैथमेटिक्स नहीं है, ठीक है। तो इस बात को ध्यान में रखते हुए ये ऐप बनाया है। अगर आप ये डाउनलोड नहीं कर रहे हैं, और चारों sem, first sem, second sem, third sem, fourth sem, सारा मटेरियल, सारे अनसॉल्व पेपर। कुछ स्टूडेंट बोलते हैं कि अरे मैं ऐप तो डाउनलोड कर लिया, मुझे अनसॉल्व पेपर नहीं मिला। तो भाई ये जैसे आप डाउनलोड करते हो, यहाँ पर 3 लाइनें आपको मिलती हैं। वो जो 3 लाइनें आपको वहां पर मिलती हैं वो आपका प्रोफाइल होता है। वो प्रोफाइल में स्टडी मटेरियल में जाइए, स्टडी मटेरियल में आपको क्या मिलेगा, सारे फ्री लेक्चर्स, फ्री मटेरियल, वो सब आपको वहां पर मिलेगा, ठीक है। और चारों सेम के अनसॉल्व पेपर मिल जाएंगे, ठीक है। तो कहीं इधर उधर दौड़ने की जरूरत नहीं, सिस्टमैटिक अनसॉल्व पेपर आपको मिल जाएंगे। जब तक MBA कर रहे हैं तब तक आप ये ऐप डाउनलोड करके रखें, नोटिफिकेशन चाहे ऑन रखें चाहे ऑफ रखें, कोई फर्क नहीं पड़ने वाला है, ठीक है। चलिए अब आ जाते हैं इसके बाद वाले पेपर पे। तो ये देखिए, अब इससे पहले वाला एक पेपर और है, ये इससे पहले वाला पेपर, फिर वो STRATEGY लगाते हैं। मतलब इससे ऊपर वाले पेपर पे अगर आपकी बात, अच्छा ये मैंने देखिए ये किताब है और ये किताब पे ये जो एग्जाम में पेपर आया 2020 का, ये उसके पेज नंबर भी लिख दिए हैं दोस्तों, किस पेज पे कौन सा क्वेश्चन है, तो आपको पता लगेगा कि अब कुछ भी पूछा जाए, ये किताब, ये आपका पेपर। अब ऑब्वियस बात है 2020 से ही पहले ही बनी हुई किताब है, ठीक है ना। 2019 के बाद आया नया एडिशन जब आपका सिलेबस चेंज हुआ, तो ऑब्वियस बात है कि फिर ये क्वेश्चन किताब के हर क्वेश्चन एक एक किताब में से ही मिलेगा, ठीक है। और ये यहां पर मैंने आपको दे भी दिया है किस पेज पे कौन सा क्वेश्चन, और ये आपको ऐप पे भी मिल जाएगा, ठीक है। अब बात करें किसकी, 2020 के पेपर की, कि सर वही STRATEGY लगा के चलते हैं। तो सबसे पहले क्या पूछा है, सेट्स का एक क्वेश्चन पूछ लिया है। आसान क्वेश्चन था, किया जा सकता था, ठीक है ना। ये आसान क्वेश्चन है, ये अपने 16 नंबर का काम बड़ी आसानी से। Find the maximum tax revenue. अब दोस्त दुनिया कहती है कि अरे सर फ्री का जमाना है, ढूंढो इसको, और गूगल पे ढूंढो, चैट जीपीटी पे ढूंढो, आपको इसका आंसर ही नहीं मिले। तब आपको पता लगेगा कि डीएवीवी कितनी दमदार चीज है। ज्यादा दूर मत जाइए, उज्जैन विक्रम यूनिवर्सिटी, भोपाल बरकतुल्ला यूनिवर्सिटी, वहां भी MBA होता है। और वहां पे जो बच्चे नहीं पढ़ते हैं वो भी गाइड खरीद के लाते हैं, पर वहां गाइड 40 रुपए की है दोस्तों। 40 रुपए की एक सब्जेक्ट, तो 8 सब्जेक्ट कितने रुपए के? 320 रुपए। मतलब वहां MBA अगर आप गाइड से थ्रू पढ़ाई करना चाहें तो मात्र 320 रुपए लगेंगे। और इंदौर, DAVV सब आप में से खरीद के लाए हैं, यहां गाइड भी खरीदने जाओगे तो 4000 रुपए की गाइड, गाइड की कीमत बोल रहा हूं मैं, आठों सब्जेक्ट की कीमत नया एडिशन अगर आप लाएं तो 4000 रुपए का है गाइड का। किताब की बात ही नहीं चल रही दोस्त। तो गाइड भी इतनी महंगी क्यों है यहां पर? क्योंकि भैया पेपर आता है जबरदस्त, ये छोटे मोटे काम से नहीं होने वाला है कि अरे थोड़ा बहुत पढ़ लिया नहीं पढ़ लिया आप पेपर निकाल लेंगे हम, नहीं निकलेगा। और QT तो बिल्कुल नहीं निकलेगा। ठीक है ना, जितने प्रैक्टिकल सब्जेक्ट्स हैं इनमें एक सिंसियर अप्रोच की जरूरत है, निकल जाएगा। पर फिर दो टॉपिक भी पढ़े हैं तो कैसे पढ़े हैं? हमारे एक्सपर्टाइज में पढ़े हैं, हमारी गाइडलाइंस में पढ़े हैं, जिन्होंने दिन रात एक ही काम किया है, MBA maths, MBA maths. ठीक है, केवल बोलने से नहीं होने वाला है। तो अब ये आप चैट जीपीटी पे, और अगर आप में से कोई ढूंढ ले चैट जीपीटी पे या गूगल पे, तो उसकी लिंक नीचे ही डाल देना, इस वीडियो के नीचे डाल देना, मैं तो ओपन चैलेंज दे रहा हूं। और ज्यादा बड़ी बात नहीं, टीचरों से मिल लेना, आधे टीचर भागते नजर आएंगे आपको कि अरे यार भाई ये क्या मालूम क्या है, ये हमें नहीं आता है। तो आपने बोला यार ये तो MBA का क्वेश्चन है, MBA के पेपर में आया, हम बन ही नहीं रहा है, सॉल्यूशन मैंने दिया हुआ है। तो भैया फिर समझ जाइए कि ऐसे भी क्वेश्चन आते हैं जो किताब तो छोड़ो, गूगल पे भी मौजूद नहीं है, यूट्यूब तो पीछे हो गया क्योंकि गूगल ही नहीं बता पा रहा है तो यूट्यूब कहां से बताएगा। और फिर बच गया क्या, चैट जीपीटी। आपने कहा हाँ तो डालना भाई, हमने भी डाल के देख लिया था। आ गई बात समझ में। तो ऐसे भी क्वेश्चन आते हैं जो आपके नींदें उड़ा देंगे। ठीक है, तो इसको आसान मत समझिए। कुछ लोग बोलते हैं अरे बस पढ़ लेना। अब देखो यहां पर क्वेश्चन आया फाइंड the consumer surplus. अब ये मेरा वो जो मैं कह रहा हूं ना फ्री वाला वीडियो जस्ट इसके नीचे दिया हुआ है, केवल वो देख लेते हैं ना दोस्त, तो ये 16 नंबर मिल जाते हैं आपको। 16 नंबर का क्वेश्चन है ये, आपको 16 ऐसे ही मिल जाते। तो ये देखो ये 16 मिल गए। और ये क्रैमर्स रूल का एक इजी क्वेश्चन आया था, ये भी बड़ी आसानी से आपको 16 दे देता। मतलब अगर मैं मैथ्स वाले सेक्शन से बात करता तो ये 16, दूसरा और तीसरा, ये हो गया मेरा था। और ये तो मैंने बता ही दिया, महाभयंकर क्वेश्चंस आते ही आते हैं, ठीक है। और ये आप सर्च करके देख लेना, नीचे नीचे लिंक में डाल देना कि सर देखो मैंने सर्च कर दिया, आपको सर्च करते ही नहीं आता है।
इसके बाद बात करें ये पार्ट बी, अब देखो क्या पूछ लिया, स्टैंडर्ड डेविएशन के ऊपर आ गया, ये आउट ऑफ सिलेबस था दोस्त। पर शिकायत कौन करे, यूनिवर्सिटी जाइए, वहां पर लेटर लिखिए कि साहब आपने बोला था और आपने कैसे पूछ लिया इसको, तो फिर आप शिकायत करेंगे तो नंबर मिलेंगे। पर लोग शिकायत क्यों नहीं करते हैं, बोले यार अपन तो पढ़ के ही नहीं आए हैं, हो सकता है हो सिलेबस में अपने को पता ही नहीं हो, इसलिए आदेश को शिकायत नहीं करते हैं। तो ये 100% आउट ऑफ सिलेबस, तो ये आउट ऑफ सिलेबस आ गया, ठीक है। तो ये एक क्वेश्चन गया, एक कोरिलेशन का इजी क्वेश्चन आ गया, तो चलो ये 16 और मिल गया। ये इजी क्वेश्चन है, एक्स और वाई दिया है, सिंपल फार्मूला लगाइए और यूट्यूब के फ्री वीडियो से भी काम हो जाएगा, बिल्कुल हो जाएगा। प्रोबेबिलिटी तो हम पढ़ के भी नहीं आए हैं, तो ये फिर हम उस सामान्य व्यक्ति की बात कर रहे हैं जो आखिरी टाइम में प्रिपेयर करता है, हर किसी के बस की बात नहीं। लोग कहते हैं अरे मैं सिखा दूंगा, नहीं फालतू बात कर रहा है भाई, ठीक है ना। आपको सिखा देना तो उसके बाद ये पेपर पे अप्लाई करके देखो कि तुमने ये क्वेश्चन मत पढ़ के आओ, बोलना सर मैं दूसरे और मेरे से ले जाओ, 10 साल के पेपर मैंने रखे हुए हैं वहां पर, बोला मैं सर करके देखूंगा, आप मुझे सिखा दो, तो फिर पता लगेगा, बोलेगा नहीं बेटा फिर पढ़ाई नहीं होगी। एक आया टाइम सीरीज का सवाल, बच गए, तो यहां से भी अपने को क्या मिल गए 16। तो देखो सबसे पहला था हमारा टाइम सीरीज, फिर 16 नंबर का क्या आया कोरिलेशन, फिर क्या आया मैट्रिक्स। ये तो फ्री वीडियो देखा आधी घंटे का तो भी काम हो गया आपका। और यार बड़ी आसानी से ये पेपर 2020 का निकाल सकते थे, 22 में तकलीफ थी। अब इसी और इसके आंसर्स भी मैंने यहां दिए हुए हैं, तो किताब में लिखा हुआ है solved at the end of the paper, जो मैंने बताया कि चैट जीपीटी पे भी नहीं मिलेगा, वो मैंने सॉल्व किया हुआ है, देख सकते हैं आप, और सभी के पेज नंबर और उसके क्वेश्चन। अब बात करते हैं फटाफट 2019 की। तो 2019 की बात करें तो फिर देखिए एक क्वेश्चन सेट का, अरे आपने क्या मजा आ गया, इसको भी सर्च कर लो दोस्त, हालत खराब हो जाएगी, गूगल पे भी नहीं मिलेगा, यूट्यूब तो बाद में आता है, चैट जीपीटी पे सर्च कर लो पहले इसको, फिर पता लगेगा कि भाई क्या टफ क्वेश्चन आया था। तो अब कहने के लिए बोला कि अरे सेट का क्वेश्चन आता है अपन कर लेंगे, नहीं बनेगा भाई। तो ये फालतू बात है अगर आप ये कह रहे हैं कि ये क्वेश्चन आपसे बन जाएगा, ये उन्हीं से बनेगा जो बहुत पढ़ाई करते हैं, ठीक है। मेरे इसमें सॉल्व दिया हुआ है, टेंशन मत लो, ठीक है, और वीडियो भी सॉल्व लगा दिए। अब इसके बाद एक 8 नंबर का ये क्वेश्चन इजी था, तो ये 8 तो नहीं मिले, ये 8 मिले बस, ठीक है, सेट फंक्शन से। ये तो हम पढ़ के ही नहीं गए थे, तो यहां पर ये मैक्सिमा मिनिमा हमसे हुआ नहीं, डिफरेंशिएशन तो महाभयंकर पूछा गया था भाई, ये हमसे हुआ नहीं, इंटीग्रेशन हम पढ़ के गए नहीं। और आपको जान के आश्चर्य होगा कि ये सेट अपना मैट्रिक्स का सवाल था जो गलत पूछ लिया, ए दे दिया, बी बोला, बोले पता करो सी क्या हो, कहां से पता करें, कोई रिलेशन तो दे भाई, गलत सवाल भी आ जाता है।
फिर आपने कहा इसके नंबर मिलेंगे नहीं मिलेंगे? मिलेंगे तभी जब वहां जाके शिकायत करोगे, पर किसको पढ़िए, किसी को नहीं पढ़िए। और एक 8 नंबर का इनवर्स आया था। ऐसा कोई सवाल आए अटेंड जरूर करना, क्योंकि अटेंड करने के मार्क्स होते हैं, और अटेंड करने की डेफिनेशन क्या है यूनिवर्सिटी की, कि आपने क्वेश्चन लिखा हो। अगर आपको पता लग जाए कि क्वेश्चन गलत है तो जरूर से अटेंड करिए, ठीक है। इसके बाद अब तो ये आउट ऑफ सिलेबस हो गया स्टेटिस्टिक्स की, अब थ्योरी में नहीं है। अब इसके बाद देखिए तो ये पौसा डिस्ट्रीब्यूशन का सवाल आ गया, प्रोबेबिलिटी जो हमें आता नहीं, लेकिन एक कोरिलेशन का, रैंकिंग का लड्डू सा सवाल कितने नंबर का, 8 नंबर का। एक रिग्रेशन का सवाल 8 नंबर का, बच गए। तो 8 और 8 16 यहां से मिले अपने को, और 8 नंबर यहां से मिले, और 8 नंबर यहां से मिले, मतलब ये 32 नंबर तो अपने के हो गए। और एक क्वेश्चन सीजनल वेरिएशंस का मिल गया और एक उसकी थ्योरी मिल गई। देखें किस पेज पे कहां पर दिए हुए हैं, तो क्वेश्चन दिए हुए हैं at the end of the paper या not in solve, ठीक है। तो दोस्तों कहने का सीधा सा मतलब है कि अगर आप चाहते हैं कि आप पेपर छोड़ेगा नहीं दोस्त, ATKT अगर आई तो डबल कहानी हो जाएगी, फीस भी डबल देनी पड़ेगी, ATKT की फीस भी भरना पड़ेगी, और ये थर्ड सेम में जब पेपर होगा तो हमेशा टेंशन बना हुआ रहेगा कि अरे यार पहले भी इस पेपर में बैंड बज गई थी। शांतिपूर्वक ऐप को डाउनलोड कर लो, ठीक है, इससे ही आपका काम होगा। STRATEGY बनाने के बाद भगवान श्री कृष्ण भी साथ में होना चाहिए। मैं भगवान श्री कृष्ण नहीं हूं, पर अभी आपके पेपर का मैनेजर हूं, और मेरे अनुभव का लाभ उठा के ही आप कम टाइम में इस पेपर को उठा सकते हैं, ठीक है। चलिए, और ये भी एक ही दिन का गैप है। अभी जब आपका पेपर आ रहा है तो उसमें कितने दिन का गैप है, एक दिन का गैप है। तो इस एक दिन के गैप में मैं लाइव क्लास लेने वाला हूं यूट्यूब पे, ठीक है। तो उस लाइव क्लास में और हुआ तो 2 से 3 सेशन लूंगा लाइव क्लास एक ही दिन में, ताकि आप टेंशन फ्री होके पढ़ाई कर सकें। तो ऐप डाउनलोड कर लो, ऐप के ऊपर एक छोटा सा क्रैश कोर्स दिया हुआ है, वो शुरू कर दो, आपका काम हो जाएगा, ठीक है। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में कुछ और क्यूटी की बारीकियों के साथ। जय हिंद।